हेलो, नमस्कार दोस्तों। हमने लास्ट वीडियो के अंदर कुछ पार्ट स्टार्ट किया था रीजनिंग का, और इस रीजनिंग के पार्ट में हम वर्णमाला स्टार्ट की थी। तो वर्णमाला हमारे पार्ट में कुछ पार्ट हमने पढ़ लिया था, इसमें हम सिक्स पार्ट करेंगे और इस पार्ट में हम उससे आगे का काम करते हैं। तो फर्स्ट पार्ट में एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं कि फर्स्ट पार्ट में क्या पढ़ा था। फर्स्ट पार्ट में ये पढ़ा था कि अगर अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख दिया जाए तो नवें स्थान पर कौन सा आएगा, या बाएं से दाएं से लिख दिया जाए तो उसमें बाएं से इतना है और दाएं से इतना है, तो उसमें कुल कितने अंक आ गए या कौन सा स्थान आ गया, इनके बारे में हम पढ़ चुके थे। अब हम इसमें कुछ और पार्ट पढ़ रहे हैं, इससे नेक्स्ट पार्ट। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम इसका क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन मैं बोल के बता रहा हूँ, इसमें लिख तो शॉर्ट में रहा हूँ। देखो, अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप में लिख दिया जाए। अंग्रेजी वर्णमाला को वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख दिया जाए दिया जाए तो बाएं से ग्यारहवें अक्षर के दाएं पांचवा अक्षर होगा। देखिए, हम सारी चीज़ें पढ़ेंगे कि शॉर्ट ट्रिक में कैसे करते हैं और हम पूरा भी मेथड पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं अपने कैसे हल करते हैं उसको देखिए। अगर अपने ALPHABET लिख दिया जाए, ALPHABET लिख दिया जाए जैसे A B C D E F G H I J K L M N O और पी लिख दिया जाए। आगे और भी लिख दो। सबसे पहले देखो ग्यारहवां कौन सा है, यहाँ से काउंटिंग करना स्टार्ट करें तो यहाँ ग्यारहवां कौन सा आता है, के आता है। यहाँ से ग्यारहवां कौन सा आता है, के, क्योंकि बाईं साइड से काउंटिंग करते हुए जाना है अपने को। अगर बाईं साइड से काउंटिंग करते हुए हम ग्यारहवें अक्षर पे पहुंचे और ग्यारहवें से दाईं ओर, ग्यारहवें से दाईं, दाएं कौन सा साइड होगी, ये से चौथा कौन सा है या पांचवा कौन सा है, पांचवा पूछा है। पांचवा देखो एक दो तीन चार और पांचवा कौन सा है, पी। अपना आंसर तो आ गया पी, पी होगा। लेकिन ये क्या हो जाता है कि इतना अगर पार्ट अपने एग्जाम में करेंगे ना तो अपना टाइम खराब हो जाएगा। हम इसको शॉर्ट में कैसे करते हैं, शॉर्ट में कैसे करते हैं वो देखिए। सबसे पहले देखिए, एक मैं आपको बात लिखा देता हूं कि जब विपरीत दिशा आ जाए, विपरीत दिशा आ जाए तो इसका क्या कर देना, प्लस। अगर समान दिशा आ जाए, समान दिशा आ जाए तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। ये याद, यानी विपरीत दिशा कैसे कि बाएं प्लस दाएं आ जाए और बाएं बाएं या दाएं दाएं आ जाए तो ये क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगा। तो यहाँ सबसे पहले देखिए बाएं हैं और यहाँ देखिए दाएं हैं, तो बाएं प्लस दाएं हैं तो विपरीत दिशा हो गई ना, विपरीत दिशा होगी तो प्लस होगा, तो eleven plus five is equal to, अब अपने को बाएं से सोलहवां अक्षर देखना है। जब हमने याद किया था कि एक गाने से कि हमें सोलह वर्ष की उम्र में प्यार हो गया, यानी सोलह वर्ष, सोलह नंबर पे क्या आ रहा है, पी आ रहा है। देखो गाने को, गाने को इसलिए लिया गया है कि ओनली फॉर याद करने के लिए। तो यहाँ पी है वो कितने नंबर पे आ रहा है, सोलह पे। पी से क्या बनाया है, प्यार, सोलह से क्या बनाया है, उम्र। तो इससे अपने बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन हो जाता है। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी प्रकार हम नेक्स्ट क्वेश्चन की लैंग्वेज कम लिखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, करने की कोशिश करना कि अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख दिया जाए तो बाएं से बाएं से बाएं से बीसवें अक्षर के दाएं, बाएं से बीसवें अक्षर के दाएं तीसरा पद हो या अक्षर होगा। बाएं से बीसवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर होगा। सबसे पहले देखिए यहाँ बाएं आया है, यहाँ क्या है, दाएं आया है। तो बाएं और दाएं आपने लास्ट क्वेश्चन देखा है, तो ये क्वेश्चन करने की ट्राई कीजिए, फिर मैं बता रहा हूँ। तो बाएं से वैसे ही कर रहे हैं कि दिशा क्या है इसमें, विपरीत है। यहाँ दाएं दे रही है, दिया हुआ है, और यहाँ बाएं दी हुई है। तो 20 प्लस 3 क्या हो गया, 23। और तेईसवां अक्षर कौन सा होगा, डब्लू होगा। ये हमने याद किए थे, याद करो इसे पहले वाले वीडियो के अंदर। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो इससे पहले वाले वीडियो को जरूर देखना। इसके बाद अपने एक क्वेश्चन क्वेश्चन और ले रहे हैं, इसी टाइप का क्वेश्चन है, वो देखिए वो क्वेश्चन इस प्रकार है कि बाएं से बाएं से बीसवें अक्षर के, या बीसवें ना लेकर थोड़ा कम ले लेते हैं इसमें, यहाँ से सत्रहवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर होगा। देखो अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख दिया जाए तो बाएं से सत्रहवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर होगा। तो यहाँ देखिए वापस की दिशाएं क्या हैं, विपरीत हैं। दिशाएं क्या दे रखी है, विपरीत। तो ये seventeen plus three is equal to क्या आ गया, ट्वेंटी। और यहाँ से ट्वेंटी यानी टी ट्वेंटी याद करो टी ट्वेंटी मैच कि टी ट्वेंटी मैच है ना, क्रिकेट देखते हैं तो क्या आ रहा है टी ट्वेंटी। अब देखिए इसमें नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन ले रहे हैं। क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों किस प्रकार का क्वेश्चन है। वो इस प्रकार का क्वेश्चन है कि एक अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख दिया जाए तो दाएं से दाएं से बारहवें अक्षर के, यानी दाएं से बारहवें अक्षर के बाएं चौथा अक्षर होगा। अब देखो अंग्रेजी वर्णमाला को तो बाएं से दाएं रूप में लिखा है, बाएं से दाएं रूप में लिखा है, लेकिन ये दाएं से बारहवें अक्षर के बाएं चौथा है, तो यानी ये कहां से स्टार्ट हो रहा है, पीछे से, यानी बारह। और ये दिशाएं क्या हैं, विपरीत हैं। देखो यहाँ दाएं बाएं हैं तो ये क्या हो जाएगी, प्लस। अब देखो यहाँ अगर बारहवां है तो ये इस साइड आएगा, इसका बायां, तो ये तो इसकी दायां हो गया, तो यानी ये कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया। अब देखो यहाँ से ये दाएं से सिक्सटीन है तो हम क्या करेंगे, बाएं से बनाएंगे। बाएं से बनाने के लिए हमें twenty seven minus sixteen is equal to क्या आ गया, इलेवन। इलेवन आते ही अपने को पता चल गया कि जे के बाद क्या आता है, के आता है, तो यानी ये कौन सा आ गया, के। अब ये ट्वेंटी सेवन कैसे आया, ट्वेंटी सेवन इस प्रकार आया कि जैसे यहाँ से ए और यहाँ से जेड, देखो थोड़ा सा बता दिया जा रहा है, वैसे पीछे वाले वीडियो में बताया गया ये पार्ट। यहाँ से इसका एक नंबर आता है, इसका ट्वेंटी सिक्स। जब दोनों को ऐड किया जाएगा तो ये आता है ट्वेंटी सेवन, यानी कुल अंकों का योग अगर ऐसे जोड़ते जाएंगे तो ये कितना आ रहा है, ट्वेंटी सेवन आ रहा है। ये वैसे पूरी डिटेल से लास्ट वाले वीडियो में बताई गई है बातें। अब इसी प्रकार का एक क्वेश्चन और लिया जा रहा है और देखिए वो क्वेश्चन इस प्रकार है कि अंग्रेजी वर्णमाला को तो बाएं से दाएं रूप में क्रमित रूप से लिख दिया जाता है, तो दाएं से अंग्रेजी वर्णमाला को पूरा क्वेश्चन लिख रहा हूं, अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से से लिख दिया जाए। जाए तो अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख दिया जाए तो दाएं से दसवें अक्षर के दूसरा अक्षर होगा। अब देखो वैसे ही हम शॉर्ट ट्रिक से करेंगे, अगर वैसे क्वेश्चन करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा इसमें। तो यानी यहाँ से क्या है, दाएं साइड है, और यहाँ से क्या है, अक्षर के बाईं ओर, अक्षर के बाईं ओर दूसरा अक्षर है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से दाएं है और यहाँ से क्या है, बाईं साइड है, विपरीत दिशा है। तो यहाँ से क्या आ गया, टेन प्लस टू, ये क्या आ गया, ट्वेल्व आ गया। अब ट्वेल्व आ गया, ये बाईं साइड स्टार्टिंग से नहीं है, एंडिंग से है ये। तो आपने स्टार्टिंग से निकालने के लिए twenty seven minus twelve is equal to क्या आ गया, फिफ्टीन। फिफ्टीन में हमने पढ़ा था क्या आता है, ओ। ओ कैसे आता है याद करो, एक नाम था ई जे ओ टी वाई, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, तो अपने को तो पंद्रह चाहिए था। तो ये अपना क्वेश्चन था। इसमें अपने नेक्स्ट इसी टाइप के क्वेश्चन हैं, वो इसमें ही पढ़ रहे हैं, वो किस प्रकार के क्वेश्चन हैं। तो उसमें इसमें क्वेश्चन दिया गया है कि अंग्रेजी वर्णमाला को बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख दिया जाए। तो बाएं से बाएं से अठारह या बीसवें अक्षर के के बाएं दूसरा अक्षर होगा। बाएं से और यहाँ भी बाएं से हैं, तो इसमें क्या आ जाएगा, twenty minus two is equal to कितना आ गया, एटीन। अब ये है बाएं से, तो ट्वेंटी सेवन में से माइनस करना ही नहीं होगा। अगर ट्वेंटी सेवन से माइनस नहीं करना है तो एटीन पे देखेंगे क्या आएगा। तो यहाँ पे हमने पढ़ा था अठारह पे क्या आता है, आर। आर का अर्थ क्या हो गया, राजा। और सत्रह पे क्या आया था, क्वीन यानी रानी आई थी। इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
कि अंग्रेजी वर्णमाला को तो बाएं से दाएं क्रमित रूप से लिख रहे हैं, तो दाएं से दाएं से आठवें अक्षर के दाएं चौथा अक्षर है। अंग्रेजी वर्णमाला को तो बाएं से दाएं रूप में ही लिखा गया है, बाएं से दाएं रूप में ही लिखा गया है। ये क्या किया है कि दाएं से यानी दाएं से के पीछे से, और ये दोनों क्या है, दाएं साइड है। तो यहाँ कितना आ गया, eight minus four is equal to क्या आ गया, फोर आ गया। अब ये पीछे की साइड से चौथा स्थान है, तो ओपनिंग स्टार्टिंग साइड से कितना हो जाएगा, twenty seven minus four is equal to twenty three. और ट्वेंटी थ्री पे क्या आता है, डब्लू आता है। क्यों? क्योंकि एम और डब्लू इस प्रकार आता है कि इसमें तीन जैसा पार्ट आ रहा है, तो एम पहले आता है, तो इसमें कितना आ गया, थर्टीन आ गया, और ये क्या आ गया, ट्वेंटी थ्री आ गया, क्योंकि इसमें भी तीन जैसा पार्ट बन रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये अपना पार्ट सेकंड था, इसमें सेकंड टाइप के क्वेश्चन पढ़े हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना, और जिससे क्या है कि आगे आने वाले वीडियो हैं वो इससे ज़्यादा टाइम का बनाया जा सके। तो जय हिंद, जय भारत।